Hi guys, welcome back to my channel. तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है time varying mass system. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि अब हम उस सिस्टम की बात करेंगे जिसमें जो मास है वो with respect to time change हो रहा है। अभी तक हमने जितने भी सिस्टम स्टडी किए उन सब में हमारा मास क्या था, कांस्टेंट। पर अब जो हम लोग सिस्टम ले रहे हैं उसमें हमारा मास क्या होगा, कांस्टेंट नहीं होगा, वो टाइम के विद रिस्पेक्ट टू, यानी जैसे जैसे टाइम चेंज होगा मास भी हमारा चेंज होगा। और इस सिस्टम के लिए हम लोगों ने एग्जाम्पल के तौर पे रॉकेट को चूज़ किया है। हम लोग रॉकेट के सिस्टम को एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। So far we have been studying systems in which the mass is constant. We shall now investigate a system in which the mass is time varying. The time variation of the mass in a rocket is due to the expulsion of the exhaust. कहते हैं कि ये जो टाइम हमारा चेंज हो रहा है ना रॉकेट के बीच में, तो ये टाइम चेंज क्यों हो रहा है, due to expulsion of the exhaust. यानी कि जितना भी हमारे पास फ्यूल या फिर हम लोगों ने रॉकेट के अंदर बचा के रखा होता है और यूज़ आने के लिए चीज़ें, जैसे जैसे वो चीज़ें ख़त्म होंगी वैसे वैसे ही हमारे रॉकेट का मास क्या होगा, कम होगा, ठीक है, with respect to time. The mass of an object can also vary due to its very high speed, which is different from a time varying mass system. कहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास है ना वो उसकी स्पीड की वजह से भी कम हो जाता है, ठीक है। बट ये जो केस हो गया ये हमारा time varying mass system से डिफरेंट है। Consider a rocket which is propelled in a forward direction by the ejection of mass exhaust in the backward direction in a form of gases resulting from the combustion of fuel. कहते कि हम क्या करेंगे, अब एक Rocket System लेट करके चलेंगे। अब रॉकेट हमारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में यानी कि आगे की ओर बढ़ता है, कैसे, जैसे जैसे पीछे से गैसेस निकलती हैं, मतलब हमारा रॉकेट तब आगे मूव होता है जब हमारे पीछे से गैसेस निकलनी स्टार्ट हो जाती हैं। क्योंकि ये एक तरीके से आप ये देखो कि every action has an opposite and equal reaction. जैसे ही मैंने हमारा सिस्टम ऑन किया रॉकेट का, ठीक है, एकदम से पीछे से गैस निकलेगी in a form of a fire. वो गैस क्या है, बेसिकली हमारा जो फ्यूल हमारे पास होता है रॉकेट का वो जलना स्टार्ट हो जाता है, और जैसे ही वो गैसेस निकलती हैं वो गैसेस क्या करती हैं, रॉकेट को पुश करती हैं आगे की तरफ, यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने के लिए, ठीक है। Thus the forward force on the rocket is the reaction to the backward force of the ejected gases. ठीक है। Our aim is to find the velocity of the rocket at any time after take off from the ground. तो कहते हैं हमारा जो एम क्या है, हमें वेलोसिटी पता करनी है रॉकेट की किसी भी टाइम के ऊपर जब हमारा रॉकेट ग्राउंड पर नहीं है बल्कि ग्राउंड से ऊपर उठ चुका है, मतलब अब फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर दिया है हमारे रॉकेट ने। हमें किसी भी एक टाइम टाइम के ऊपर अपने रॉकेट की वेलोसिटी पता करके देनी है, ठीक है।
At time t assume that the rocket of mass small m is moving with the velocity v relative to the fixed coordinate system say earth. कहते हैं कि अब हमारे पास हम टाइम लेके चलते हैं स्मॉल टी, हम अज्यूम करते हैं कि इस टाइम टी के ऊपर जहाँ पे मेरे रॉकेट का मास एम है, ठीक है, रॉकेट मेरा वेलोसिटी v से मूव कर रहा है, यानी स्मॉल v से मूव कर रहा है, ठीक है, with respect to the fixed coordinate systems. Fixed coordinate systems हम लोग लेट कर लेते हैं हमारी अर्थ के विद रिस्पेक्ट टू जो मेरा रॉकेट है वो वेलोसिटी v के साथ मूव कर रहा है, ठीक है। The exhaust is ejected with a constant velocity u relative to the rocket. कहते हैं कि जो अब पीछे से गैसेस निकल रही हैं उनकी वेलोसिटी हम लोग स्मॉल यू ले लेते हैं, ठीक है, and therefore v plus u relative to the fixed coordinate system, ठीक है। तो कहते हैं अब टोटल वेलोसिटी कितनी हो गई, एक तो पीछे से जो गैसेस जा रही हैं उनकी वेलोसिटी प्लस हमारा रॉकेट जो आगे की ओर मूव कर रहा है उसकी वेलोसिटी, तो वो क्या हो जाएगी v प्लस यू, ठीक है। At time t plus d t the mass of the rocket has change to m plus d m and velocity to v plus d v. कहते हैं अब टाइम टी की बात की थी जब हमारा रॉकेट उठा था अर्थ से, ठीक है, अब हमारा रॉकेट आगे बढ़ता जा रहा है, इट मीन्स टाइम में थोड़ी वेरिएशंस आ रही हैं, उन उस वेरिएशन को हम लोग डी टी के साथ डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। तो टोटल टाइम अब सपोज मेरे पास हो गया है टी प्लस डी टी, ठीक है, उस टाइम के ऊपर हमारा गैसेस तो चढ़ती जा रही है ना, मतलब गैसेस तो निकलनी बंद नहीं हो रही हैं, तो इट मीन्स मेरा मास है वो भी कम होता जा रहा है रॉकेट का। तो अब t plus d t time के ऊपर मेरा जो रॉकेट का मास है वो कितना हो गया, एम प्लस डी एम हो गया, ठीक है, और उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी रॉकेट की जो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव हो रही है वो है v plus d v. At this time यानी कि टी प्लस डी टी की बात हो रही है, an amount of fuel denoted by minus d m. तो अब माइनस डी एम हम लोगों ने क्या लिया, हमारे मास लिया है उस फ्यूल का जो कि by time t plus d t पे वो हो रहा है, निकल रहा है हमारा, ठीक है। और माइनस इसलिए क्योंकि हमारी रॉकेट की जो वेलोसिटी है उससे ही ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा होता है, इसलिए हमने इसको माइनस साइन से डिनोट कर दिया। Is moving with velocity v plus u relative to the fixed coordinate frame, ठीक है। तो इसकी डायग्राम देखते हैं एक बार। ये है मेरी diagram, that is motion of a rocket at some instant of time. कहते हैं किसी टाइम के ऊपर मेरे रॉकेट का मोशन हम लोग इस तरीके से डिनोट करके देते हैं। तो ये मेरा रॉकेट है जो कि वेलोसिटी v के साथ मूव कर रहा है, ठीक है, और ये मेरा क्या है, फ्यूल है जो कि बर्न हो रहा है विद वेलोसिटी u, दोनों ही ऑपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। अब इस फ्यूल का मास हम लोगों ने dm लिया जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में इससे, ठीक है, m प्लस डी एम क्या हो गया, मेरा टोटल रॉकेट का मास हो गया इस पॉइंट पे time t plus d t के ऊपर, ठीक है। नाउ Momentum of the system at time t. अब टाइम टी के ऊपर हम लोग लीनियर मोमेंटम देखते हैं सिस्टम का यानी रॉकेट का, तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, तो वही लिखा हुआ है। फिर momentum of the rocket alone at t plus d t, तो अब कुछ टाइम बाद जब हमारा टाइम टी से टी प्लस डी टी हो गया, उस टाइम पे हमारा मोमेंटम क्या होगा, इस ऊपर जो फॉर्मूला लिखा है वहाँ पे टी को रिप्लेस करो टी प्लस डी टी के साथ, ठीक है। फर्दर फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। हमने अभी यहाँ पे किया कि अगर मेरा जो टाइम है वो टी प्लस डी टी है तो मेरे रॉकेट का जो मास होगा वो एम प्लस डी एम होगा और उसकी वेलोसिटी होगी वी प्लस डी वी, ठीक है। तो इन दोनों को यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो एम और वी की जगह पे, ठीक है। और फिर ब्रैकेट को ओपन कर लो। इस ब्रैकेट को जब ओपन करोगे तो इसमें एक टर्म आएगी D M into D V, जो कि बहुत ही छोटा चेंज होता है। तो हम लोग क्या करते होते हैं, उसको निगलेक्ट कर देते हैं बहुत ही स्मॉल चेंजेस को। तो हम क्या करेंगे, उस लास्ट टर्म को, फोर्थ टर्म को डी एम डी वी को निगलेक्ट कर देंगे, ठीक है। The second order term D M D V is neglected, done. अब the momentum of the fuel, अभी तो हम लोगों ने मोमेंटम निकाला रॉकेट का, अब हम क्या करेंगे, जो बैकवर्ड डायरेक्शन मेरा फ्यूल है उसका मोमेंटम निकालेंगे। The momentum of the fuel, ठीक है, तो at time t plus d t कितना होगा, मास इंटू वेलोसिटी। और हमने अभी किया कि अगर हम लोग फ्यूल की बात कर रहे हैं, यहाँ पे फ्यूल डिनोटेड बाय मास कितना लेते हैं हम लोग, उसका माइनस डी एम लेंगे और उसकी वेलोसिटी कितनी ली थी, वी प्लस यू थी। तो अब एम और वी को रिप्लेस करो इन दो चीज़ों से, ठीक है। तो मेरे पास ये चीज़ आई और ब्रैकेट को हमने ओपन कर लिया। Hence the total momentum of the system. अब रॉकेट का हम लोगों ने निकाल लिया, फ्यूल का निकाल लिया, दोनों को ऐड कर दो तो टोटल सिस्टम का मोमेंटम आ जाएगा, ठीक है। तो रॉकेट का मेरे पास क्या था, ये तीन टर्म, फ्यूल का क्या है ये, इन दोनों को ऐड करो तो मेरे पास ये इक्वेशन आ जाएगी ऐड करने के बाद। Done. Now change of momentum D P is given by, अब हमने देखना कि जैसे जैसे हमारा टाइम बढ़ रहा है हमारे पास मोमेंटम भी चेंज हो रहा है, तो हमने क्या किया, एक स्मॉल चेंज को हम लोग रिप्रेजेंट कर लेंगे डी पी के साथ, ठीक है। अब डी पी क्या है मेरे पास, एक तो टाइम, पहले टाइम इनिशियली टाइम था टी, ठीक है, फिर उसके बाद टाइम आ गया टी प्लस डी टी। हम देखेंगे इन दोनों टाइम के बीच में हमारे पास कितना चेंज हुआ है लीनियर मोमेंटम में, तो दोनों के लीनियर मोमेंटम को सब्ट्रैक्ट कर दो तो मेरे पास ये चीज़ आ गई। Done. Now rate of change of momentum यानी D P divided by D T. कैसे रेट ऑफ चेंज को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं डी बाई डी टी के साथ, तो पी का लीनियर मोमेंटम का हम लोगों ने डेरिवेटिव परफॉर्म किया। फर्दर इसका फॉर्मूला हमने यहाँ पे हो गया, अब इसके ऊपर लगाओ मास को हमने एज इट इज़ रखा, d v d by d t हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने वेलोसिटी you को एज इट इज़ रखा और मास के ऊपर लगाया, तो मेरे पास ये इक्वेशन आ गई। अब सेकेंड newton का जो लॉ होता है वो क्या बोलता है, rate of change of momentum किसके इक्वल होता है, फोर्स के इक्वल होता है। तो ये चीज़ किसके इक्वल आ जाएगी, एफ के इक्वल आ जाएगी। Rate of change of momentum is the external force applied, that is F, ठीक है। तो इसके इक्वल आ गई ये सारी चीज़, ठीक है। Now when a rocket is in deep space then force will be equals to zero. कहते हैं जब हमारा रॉकेट बहुत ज़्यादा ऊपर उठ चुका होगा, स्पेस में बहुत ज़्यादा डीप चला जाएगा, उस पॉइंट पे मेरी जो फोर्स है वो क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। तो अगर मेरा एफ ज़ीरो है तो मैं इस टर्म को अगर लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट कर दूँ तो मेरे पास ये चीज़ बचेगी। Done. Now the term on the left side, कहते हैं जो टर्म मेरी लेफ्ट साइड पे ये is called thrust, the force felt by the rocket. मतलब जो रॉकेट के ऊपर फोर्स लग रही है हम लोग उसको बोलते हैं थ्रस्ट, और थ्रस्ट का फॉर्मूला क्या है, ये M D V by D T, ठीक है। Thus the thrust depend on the exhaust velocity U and the fuel mass flow rate D M by D T. तो कहते हैं कि जो थ्रस्ट है वो दो चीज़ों पे डिपेंड कर रही है, एक तो वेलोसिटी, फ्यूल की वेलोसिटी की क्या थी यू, ठीक है, उसके ऊपर डिपेंड कर रही है, प्लस हमारे पास फ्यूल का जो मास है एम, उसका rate of change that is D by D T, उसके ऊपर डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो कहते हैं the thrust on the rocket, तो अब रॉकेट के ऊपर जो थ्रस्ट लगी है उसका फॉर्मूला ये है, ठीक है। Okay, now the solution of this equation is simple, it can be written as, कहते हैं कि अब इसका सोल्यूशन लिख लेते हैं, इन दोनों को सॉल्व करते हैं कैसे। डी बाई डी टी तो कॉमन था तो वो कैंसिल हो गया, एम को नीचे शिफ्ट कर दो इधर, ठीक है। करने के बाद इसको इंटीग्रेट करो, जिसमें जो मेरी इनिशियल वेलोसिटी है वी नॉट है, और आफ्टर चेंज मेरे, मेरी वेलोसिटी अब कितनी हो चुकी है, वी हो चुकी है। सिमिलरली मेरा मास क्या है, एम नॉट है स्टार्टिंग में, और अब मैं एम मास पे अचीव कर चुकी हूँ, ठीक है। तो अब इसकी इंटीग्रेशन सॉल्व करो, ठीक है। इंटीग्रेशन सॉल्व करने के बाद आपके पास टर्म आ जाएगी ये। तो अब इस इक्वेशन को जब हम लोगों ने सॉल्व किया तो मेरे पास ये इक्वेशन आई है। तो इसके बीच के जो स्टेप्स हैं वो मैंने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। तो मेरे पास ये चीज़ बची थी, मैंने इसको इंटीग्रेट किया है। डी वी यहाँ पे कांस्टेंट है तो कांस्टेंट की इंटीग्रेशन क्या आएगी, वी और upper limit and lower limit, ठीक है। उसके बाद एम है, वन बाई एम है, उसकी इंटीग्रेशन क्या होती है, लॉग एम। उसके बाद हम लोगों ने अपर लिमिट और लोअर लिमिट सब्सटीट्यूट की तो मेरे पास ये चीज़ आ गई, लॉग की प्रॉपर्टी लग जाएगी यहाँ पे, डन। तो यहाँ पे भी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी upper limit and lower limit की।
डन। उसके बाद इस चीज़ को यहाँ पे शिफ्ट कर दिया। अब जो मेरे पास एम नॉट है वो ग्रेटर होगा एम से कैसे, जब ज-, जिस टाइम पे मेरे रॉकेट अभी सपोज बंद पड़ा है, हम लोगों ने सिस्टम स्टार्ट नहीं किया, तो उस टाइम पे उसके पास सबसे ज़्यादा मास है। क्यों? क्योंकि उसका फ्यूल भी बर्न नहीं हो रहा, सब कुछ है। जैसे ही मैंने स्टार्ट किया मेरा रॉकेट ऊपर चढ़ना स्टार्ट हो गया। इट मीन्स अब उसके पास धीरे धीरे करके फ्यूल सारा ख़त्म होता जाएगा एक पॉइंट के ऊपर, तो इस, उसका मास क्या होगा, कम होता जाएगा। इट मीन्स इनिशियल स्टेज पे मेरे रॉकेट के पास सबसे ज़्यादा मास है और जैसे जैसे वो ऊपर उठता जा रहा है उसका मास क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो इनिशियली मेरे रॉकेट का मास क्या था, एम नॉट था, तो जाहिर सी बात है एम नॉट ग्रेटर होगा किसी भी और मास से, ठीक है, डन। इस नेगेटिव को हम लोगों ने अंदर कंज्यूम करवा लिया, ठीक है। लॉग तो एक ये नेगेटिव था और ये एक नेगेटिव था, दोनों का पॉजिटिव यहाँ पे आ जाएगा। वेयर जो मेरा एम नॉट था वो ओरिजिनल मास था, एम मेरे पास क्या था, final mass, V naught initial velocity, ठीक है, और वेलोसिटीज़ वी और यू, ठीक है, ये दोनों क्या है आपस में अपोजिट डायरेक्शन में है, क्योंकि हमें पता ही है वी वेलोसिटी रॉकेट की है और यू किसकी थी, फ्यूल हमारा जो कंबशन हो रही है उसकी थी। तो अब कंबशन बैकवर्ड डायरेक्शन में है और मेरा रॉकेट मूव कर रहा है with velocity V in forward direction, तो दोनों ही आपस में अपोजिट होंगी, ठीक है। ठीक है, तो अभी हम यहाँ तक आ चुके हैं जिसमें एम नॉट मेरी क्या है, ओरिजिनल मास है और यू और वी मेरा अपोजिट डायरेक्शन में। Very high final velocity require large value for the exhaust velocity u and the large velocity for m naught by m। कहते कि अगर हमारे पास जो फाइनल वेलोसिटी आएगी वो बहुत ज़्यादा, उसमें उस टाइम पे मेरी जो वेलोसिटी आएगी वो बहुत ज़्यादा हाई होगी, जिसमें मेरा यू हमें चाहिए कि सबसे ज़्यादा उसकी स्पीड हो और एम नॉट बाई एम की भी हमें सबसे ज़्यादा वैल्यू चाहिए, ठीक है। Large value of m naught by m can be achieved by reducing mass, that is final mass. Uh, तो गाइस वहाँ पे थोड़ा ब्लर हो रहा है तो इसलिए मैं यहाँ से समझा रही हूँ, बट चीज़ सेम लिखी हुई है दोनों पे, ठीक है। So the large value of m naught by m can be achieved by reducing m, the final mass which consist of the rocket structure and the payload. तो अब कहते हैं कि जो हमारे पास लार्ज वैल्यू चाहिए हमें एम नॉट बाई एम की, वो हम लोग कैसे अचीव कर सकते हैं? हम लोग फाइनल मास एम है जो, मतलब बिल्कुल उस स्टेज पे जहाँ पे मेरे पास बहुत थोड़ा फ्यूल बाकी है, कहते हैं कि उस एम, उस मास को हम लोग फाइनल मास को क्या कर सकते हैं, वो फाइनल मास किस किस चीज़ का बना हुआ है, एक तो रॉकेट स्ट्रक्चर का, क्योंकि उसमें जितना भी फ्यूल था, जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने बचा के रखी थी हमारे सिस्टम को रन करने के लिए, उस फाइनल मास पे आके वो सब कुछ खत्म हो गया है एक तरीके से, ठीक है। तो इसलिए अब उसके पास सिर्फ रॉकेट का स्ट्रक्चर बचा और एक पेलोड बचा।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, फाइनल मास को रिड्यूस करना है। To reduce M, staged rockets are used. The structure of the first stage is usually very massive at it contain, as it contain all the necessary fuel engines and so on. कहते हैं अब हमें, हमने जो फाइनल मास को रिड्यूस करना है उसके लिए हम लोग स्टेज rockets को यूज़ करेंगे, यानी रॉकेट के वो स्टेजेस को यूज़ करेंगे। ठीक है, अब जो स्ट्रक्चर है रॉकेट का, जो फर्स्ट स्टेज पे, तो उसके पास बहुत ज़्यादा फ्यूल होता है, क्योंकि उस टाइम पे तो वो बिल्कुल ही बर्न होना स्टार्ट हुआ होता है या फिर बर्न हो ही नहीं रहा होता है। ठीक है, तो वो सारा मास उस, वो कंटेन कर रहा होता है मेरे पास। ठीक है, when its fuel is over all the structure is jettisoned from the rest of the rocket so that the entire force is applied to accelerate a much smaller mass. कहते हैं कि जैसे ही मेरा फ्यूल अब ख़त्म हो चुका होता है, मेरा जो स्ट्रक्चर बचा है सिर्फ, अब उस टाइम पे मेरा जो रॉकेट है वो रेस्ट पे है और मेरे पास जितनी भी एक्सटर्नल फोर्सेस लग रही हैं वो सारी क्या काम कर रही हैं, मेरे रॉकेट को पुश करने में हेल्प कर रही हैं एक बहुत ही छोटे मास के ऊपर। अब जब सारा फ्यूल ही ख़त्म हो चुका है तो मास क्या बचा मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ एक रॉकेट का स्ट्रक्चर और पेलोड, और उतने ही मास पे, छोटे मास के ऊपर मेरी जो एक्सटर्नल फोर्सेस है वो रॉकेट को आगे चलाने में हमारी हेल्प कर रही होती हैं। ठीक है, जो फर्स्ट केस था हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, दैट इज़ जब मेरा रॉकेट डीप स्पेस में है, हमारे पास एक्सटर्नल फोर्स क्या थी, फोर्स ज़ीरो हो गया था, ये हम लोगों ने डिस्कस कर चुके हैं। अब सेकेंड केस डिस्कस करते हैं। सेकेंड केस में क्या है, when rocket in a gravitational field. कहते हैं अब वो मेरा सेकेंड केस होगा जब मेरा जो रॉकेट है वो ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर है। ठीक है, suppose now the rocket is moving vertically under gravity. If we regard the governing equation as the equation of motion for the variable mass mt, then when gravity is introduced the equation of motion become, कहते हैं कि अब हम लोग सपोज कर लेते हैं कि जो मेरा रॉकेट है वो ग्रेविटी के अंडर वर्टिकली मूव कर रहा है। ठीक है, तो अगर ऐसा है तो मेरे पास इक्वेशन ऑफ मोशन क्या बनेगी, ये बनेगी मेरे पास। और एफ क्या है मेरे पास, एफ, एफ का फॉर्मूला क्या आता है, मास इंटू वेलोसिटी। बट हमारे पास जब ग्रेविटी की बात होती है तो वी को हम लोग चेंज कर देते हैं जी के साथ, जिसमें जी क्या है मेरे पास, वेलोसिटी अंडर ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, तो वहाँ पे एम जी आ जाएगा। और यहाँ पर नेगेटिव क्यों है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स होती है जो वो किसी भी ऑब्जेक्ट के अपोजिट डायरेक्शन में ही काम करती है। जैसे सपोज मैं रॉकेट तो ऊपर उठ रहा है, ठीक है, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स क्या कर रही है, इसको नीचे खींच रही है ना, तो मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में हो गया, तो इसलिए यहाँ पे एक नेगेटिव आया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, डी टी को इधर शिफ्ट कर देंगे, डन। उसके बाद एम को इधर ले आओ तो दोनों जगह डिवाइड हो जाएगा और ये एम नीचे एम के साथ कैंसिल हो गया और यहाँ पे एम आ गया। ठीक है, अब हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, इस टर्म को हम लोग यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे ले गए, शिफ्ट कर लिया इसको यहाँ पे। शिफ्ट करने के बाद मेरे पास इक्वेशन क्या आई, ये, ठीक है। डीएम के साथ हमारा एक नेगेटिव साइन आया, कैसे, क्योंकि डीएम क्या था मेरे पास, फ्यूल का मास था जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में रॉकेट के, तो इसलिए यहाँ पे नेगेटिव आ गया। अब हम क्या करेंगे, तीनों को इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। इनिशियल कंडीशंस तीनों की क्या है, वी नॉट, टी नॉट और एम नॉट, और इनकी फाइनल कंडीशंस क्या है, वी, टी एंड एम।